नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं Sangeeta from LearnoHub, the learning platform जहां आप पढ़ सकते हैं math science SST absolutely free at LearnoHub.com। चलिए बच्चों, हमारा आज का चैप्टर स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, answer the following question answer करना है। इसमें फर्स्ट यानी कि ए है, what are the two types of desert found in the world. ठीक है, वन वर्ल्ड में कौन से दो प्रकार के डेजर्ट पाए जाते हैं? देखिए, अगर हमारे माइंड में आता है तो क्या आता है डेजर्ट कि रेगिस्तान है ना, कि ऊंट होगा, बालू होगी, पूरा मैदान खाली खाली सा दिखेगा, ठीक है, इस टाइप का आता है। लेकिन इस चैप्टर में क्या है, हमने जाना कि टू टाइप्स के डेजर्ट होते हैं। फर्स्ट है हॉट डेजर्ट एंड सेकंड है आपका कोल्ड डेजर्ट। ठीक है, हॉट डेजर्ट के रूप में आपने क्या पढ़ा, सहारा डेजर्ट के बारे में, एंड कोल्ड के रूप में आपने लद्दाख के बारे में पढ़ा। ठीक है, तो उसी पे, उसी से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन है आपके NCERT Solutions, उसे हम देखेंगे। तो फिलहाल यहाँ पर टू टाइप्स आपको बताने, हॉट एंड कोल्ड। ठीक है, नेक्स्ट हम आते हैं B, in which continent is, is the Sahara desert located. ठीक है, सहारा डेजर्ट जो है वो किस कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है? तो ये कौन से कॉन्टिनेंट का पिक्चर आपको दिख रहा है, आपको समझ में आ रहा होगा, ये है सहा, सॉरी, ये है आपका अफ्रीका। ठीक है, तो यानी कि जो आपका सहारा डेजर्ट है यहाँ पर है, ठीक है, जो ये लाइट कलर से दिख रहा है, तो ये जो है आपका क्या है, सहारा डेजर्ट। तो सहारा डेजर्ट कहाँ है आपका, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में। ठीक है, ये हो गया। और उसमें भी किधर है अगर देखेंगे तो ये नॉर्थ की तरफ है, है ना, ये आपका east west and north and south, तो ये नॉर्थ की तरफ है। ठीक है, इतना आपको समझ में आ रहा होगा। तो किस किस कॉन्टिनेंट में है, ये है आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट में। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का सी। सी है यहाँ पर, what are the climate conditions of the Ladakh desert. Ladakh desert की आपको क्लाइमेट कंडीशन बतानी है। तो क्लाइमेट कंडीशन अगर वहाँ की देखें, लद्दाख क्या है आपका, कोल्ड डेजर्ट है। ठीक है, हमने पहले इस पर डिस्कस किया है। लद्दाख क्या है, कोल्ड डेजर्ट है, और वहाँ की क्लाइमेट कंडीशन जो है वो एक्सट्रीमली कोल्ड एंड ड्राई है। ठीक है, कैसी है, एक्सट्रीमली कोल्ड एंड ड्राई। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे हम क्या करते हैं, हाइट पर जाते हैं, टेम्परेचर जो होता है वो कम होता जाता है। काराकोरम से अगर हम लद्दाख की हाइट देखें तो 8000 मीटर से भी ज़्यादा है। तो जैसे जैसे यानी ऊपर जाते हैं तो क्या होता है कि टेम्परेचर जो है वो कम होता जाता है। तो अगर क्लाइमेट समझें तो सिंपल सा कि एक्सट्रीमली कोल्ड एंड ड्राई है। थोड़ा ज़्यादा में समझना चाहें क्योंकि वो हाइट पर है, इस वजह से वो क्या है, बहुत ही ठंडा है वहाँ पर। अगर देखें तो समर्स में वहाँ पर करीब ज़ीरो डिग्री रहता है दिन का टेम्परेचर, एंड नाइट वाला जो टेम्परेचर होता है वो होता है कितना, थर्टी डिग्री तक। ठीक है, उसके अलावा डे एंड नाइट का देख लिया आपने, जीरो से थर्टी हो गया और minus thirty, sorry minus thirty. और इसके अलावा अगर हम देखें विंटर्स में वहाँ का टेम्परेचर तो माइनस फोर्टी बना रहता है, ठीक है। यानी कि आप सोच सकते हैं कि कितनी ज़्यादा ठंड यहाँ पर जब विंटर्स आते हैं तो हम लोग को अगर टू डिग्री फाइव डिग्री इतना ही मिलता है तो बहुत ज़्यादा लगता है। वहाँ सोचिए माइनस में लोग कैसे रहते हैं। लोग घूमने जाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन वो सिर्फ घूमने जाते हैं, जो वहाँ रहते हैं उनको पता है कि लाइफ जो होती है वो बहुत मुश्किल होती है, ठीक है। तो फिलहाल वहाँ का टेम्परेचर, टेम्परेचर ऊंचाई पे जा रहे हैं, हाइट पे जा रहे हैं, तो यानी कि बहुत ज़्यादा ठंडा है, ठीक है। इसके अलावा ड्राई, ड्राई क्यों है? क्योंकि हिमालय जो है, हिमालयाज से वो लीवर्ड साइड में पड़ता है, हिमालयाज के से लीवर्ड साइड में होता है, इस वजह से वहाँ पर बारिश जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं हो पाती, या कह सकते हैं बहुत ही कम होती है, ना के बराबर होती है, ठीक है। इसके अलावा अगर देखें उसकी पोजीशन, इन चीज़ों को हम लोग मैप में आगे समझेंगे इसलिए मैंने यहाँ पर नहीं दिया है। अगर उसकी पोजीशन की बात करें तो पोजीशन अगर हम देखेंगे तो वो आएगी लगभग यहाँ पर, मान लीजिए आपका हो गया जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। यहाँ से ये जो आपका आ गया पोर्शन, ये आपका हो गया कौन सा, लद्दाख वाला, ठीक है, ये आपका लद्दाख वाला पोर्शन हो गया। तो यानी जम्मू एंड कश्मीर से वो ईस्ट की तरफ है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा वहाँ की क्लाइमेट कंडीशन क्या, extremely cold and dry. Next हम देखते हैं what mainly attract tourist to Ladakh, ठीक है। टूरिस्ट को मेन क्या अट्रैक्ट करता है लद्दाख के लिए, तो लद्दाख जो है वहाँ सभी घूमने, बहुत सारे लोग घूमने जाते हैं, जो नहीं जान, जाते हैं वो जाना चाहते हैं, क्योंकि वो ऐसी जगह ही है कि समझ में आता है, जो वहाँ जाता है उसे समझ में आता है स्वर्ग यही है। लेकिन जो लोग वहाँ प्रॉपर रह रहे हैं उनको पता है कि मुश्किलें क्या होती हैं। क्यों? क्योंकि दो चार डिग्री में हमारी हालत जो है वो ख़राब हो जाती है विंटर्स जब आते हैं। वहाँ पर देखिए टेम्परेचर इतना ज़्यादा होता है, तो फिलहाल लोग वहाँ पे अट्रैक्ट होके जाते हैं। टूरिस्ट जो होते हैं इंडिया से लोग रहते हैं, अब्रॉड से भी लोग वहाँ पर जाते हैं, ट्रैकिंग के लिए वहाँ पर जाते हैं। जो वहाँ मिडोज हैं, जो घास के मैदान हैं, उनको देखने के लिए लोग जाते हैं। उसके अलावा अगर हम कहें तो वहाँ पे जो ग्लेशियर्स हैं उनको देखने के लिए जाते हैं। वहाँ पर बहुत सारे बौद्ध मठ हैं, ठीक है, गोम्पास के लिए लोग वहाँ पर विजिट करने जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा जो वहाँ पर फेस्टिवल्स होते हैं और बाकी बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, कल्चरल या अदर एक्टिविटीज़ होती हैं, उनको देखने के लिए लोग वहाँ पर जाते हैं, ठीक है। जैसे थिकसे मॉनेस्ट्री हो गया आपका, ठीक है, वहाँ बहुत सारे मठ हैं, उनके लिए लोग उनको देखने और उनके दर्शन करने के लिए जाते हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि लद्दाख जो है वो लोगों को क्यों अट्रैक्ट करता है। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का ई। ई है यहाँ पर what type of clothes the people of the Sahara desert wear, ठीक है। सहारा डेजर्ट के लोग जो हैं वो किस तरह के कपड़े पहनते हैं, तो सहारा डेजर्ट हॉट डेजर्ट है, आपको पता है, ठीक है। वहाँ पर दिन भर क्या है, गर्म हवाएं चलती रहती हैं, तो जो ये डस्ट है, स्टॉर्म्स हैं, हॉट विंड्स हैं, इनसे बचने के लिए वहाँ के लोग जो हैं वो हैवी कपड़े पहनते हैं, ठीक है, हैवी पहनते हैं वो।
रोब।
अब आप कहेंगे वो हैवी कपड़े क्यों वेयर करते हैं? तो हैवी कपड़े इसलिए वेयर करते हैं क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा हॉट होगा तो क्यों पहनते हैं? वो इसलिए पहनते हैं कि वो कपड़े जो होते हैं वो ढीले ढाले होते हैं। ढीले ढाले होने की वजह से क्या होता है, उनके अंदर बहुत ज़्यादा स्वेट जो है वो नहीं होने पाता है, ठीक है। और उसके अलावा उनको हॉट विंड्स, स्टॉर्म्स, डस्ट इनसे भी बचाता है, इसलिए वो लोग हैवी पहनते हैं, काफ़ी भारी कपड़े पहनते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे वन का एफ है यहाँ पर, name the trees that grows in Ladakh. Ladakh में ग्रो किए जाने वाले ट्री, तो वहाँ लद्दाख में अगर हम देखें तो हाई एरिडिटी है, ठीक है, हमने पहले डिस्कस किया कि वो काफ़ी ड्राई है, ठीक है, जिसकी वजह से वेजिटेशन जो है वहाँ पर वो बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक, दूर दूर है और बहुत ज़्यादा नहीं है। देखें तो कुछ जगहों पे जो एनिमल्स हैं उनकी ग्रेजिंग के लिए छोटी छोटी ग्रास होती है, इसके अलावा कुछ श्रब्स होती हैं जो छोटी कटीली झाड़ियाँ होती हैं वो होते हैं, ठीक है, जिसको कि एनिमल जो है वो ग्रेजिंग किया करते हैं, वहाँ पर ग्रेज किया करते हैं। उसके अलावा विलोज एंड पॉपुलर्स के वैलीज में वो देखे जाते हैं। और समर्स में अगर हम ट्रीज़ की बात करें तो समर्स में हमें वहाँ पर एप्पल, वॉलनट, एप्रिकॉट इनके ट्रीज़ जो हैं वो देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर किस तरह के ट्री मिलते हैं? एप्पल, एप्रिकॉट एंड वॉलनट के। इसके अलावा क्या है, ग्रास हो गई, ठीक है, घास, इसके अलावा श्रब्स हो गए, छोटी कटीली झाड़ियाँ, ये देखने को मिलते हैं। चलिए बच्चों देखते हैं question number two. Question number two हमारा है tick the correct answer, correct answer पर टिक करना है। इसमें फर्स्ट है हमारा Sahara is located in which part of Africa. Sahara Africa के किस पार्ट में लोकेटेड है? ऑप्शन है A eastern, B northern and C है वेस्टर्न, ठीक है। तो सहारा को अगर हम देखें उसकी बनावट, वैसे हमने इस पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो हमारा था उसमें भी डिस्कस किया था। तो सहारा की अगर हम बनावट देखते हैं उसमें जो इसका अपर पार्ट है यानी कि नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पर सिचुएटेड है या वहाँ पर लोकेटेड है आपका सहारा, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है अफ्रीका का मैप अगर देखते हैं। चलिए बच्चों स्टार्ट कर, चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का ई। ई है यहाँ पर tick the correct answer, correct answer पर टिक करना है। इसमें फर्स्ट है Sahara is located in which part of Africa. Sahara Africa के कौन से पार्ट में लोकेटेड है? ऑप्शन है A eastern, B northern and C आपका है वेस्टर्न। कहाँ पर है? हमने फर्स्ट क्वेश्चन में ही डिस्कस किया था कि कहाँ पर है, किस पार्ट में है, नॉर्दर्न पार्ट में। अगर हम थोड़ी ब, अगर हम बनावट भी देखते हैं अफ्रीका की तो कुछ इस टाइप की बनावट है। तो अगर हम ये देखें अपर पार्ट जो है यानी कि नॉर्दर्न पार्ट जो है अफ्रीका का, वहाँ पर आपका सहारा डेजर्ट है, ठीक है। तो यानी कि नॉर्दर्न जो है वो ऑप्शन सही, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट हम आते हैं सेकंड, यहाँ पर Sahara is what type of desert. Sahara जो है वो किस टाइप का डेजर्ट है? A cold, B hot and C आपका है माइल्ड। तो आपने अपने चैप्टर में दो पढ़ा है, एक सहारा एक लद्दाख, ठीक है। सहारा जो कि हॉट है एंड लद्दाख जो कि कोल्ड है, ठीक है। तो ऑप्शन बी हॉट, ठीक है। सहारा किस टाइप का डेजर्ट है? ये है आपका हॉट टाइप का डेजर्ट। नेक्स्ट हमारा है सी, Third, the Ladakh desert is mainly inhabited by, ठीक है, लद्दाख में किस तरह के लोग ज़्यादा रहते हैं, कौन से लोग के द्वारा वो प्रवास, कौन से लोग प्रवास करते हैं वहाँ पर? ए है आपका Christians and Muslims, B Buddhist and Muslims, C है क्रिश्चियंस एंड बुद्धिस्ट। ठीक है, तो वहाँ पर कौन लोग मेनली रहते हैं, तो आपने चैप्टर भी पढ़ा होगा, वहाँ पर बुद्धिस्ट एंड मुस्लिम्स ज़्यादा रहते हैं। नेक्स्ट हमारा है fourth, desert are characterised by, desert जो है वो किसके द्वारा कैरेक्टराइज्ड होते हैं? ए है स्कैंटी वेजिटेशन, बी आपका है हैवी प्रेसिपिटेशन एंड सी है लो एवोपरेशन। तो low evaporation and heavy precipitation ये तो नहीं है। यहाँ पर है ए आपका जो है स्कैंटी वेजिटेशन, क्यों? क्योंकि जहाँ जो भी डेजर्ट होते हैं वहाँ पर वेजिटेशन हम देखें तो बहुत ही कम मिलता है, तो ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट है, स्कैंटी वेजिटेशन। नेक्स्ट है हमारा fifth, Hemis in the Ladakh is a famous. Hemis Ladakh में किस लिए फेमस है? टेम्पल, चर्च एंड मोनेस्ट्री। ठीक है, तो वहाँ पर हमने देखा, वैसे तो कुछ भी वहाँ पर बन सकता है, मंदिर चर्च सभी बन सकते हैं, टेम्पल चर्च सभी हो सकते हैं, लेकिन वहाँ पर बुद्धिस्ट एंड मुस्लिम ज़्यादा हैं और इसी वजह से वहाँ पर अगर हम देखें तो बुद्धिस्ट के जो मस, मठ होते हैं, मोनेस्ट्री होते हैं, वो ज़्यादा है। तो हेमिस क्या है? हेमिस जो है मोनेस्ट्री है, आपने अपने चैप्टर में भी पढ़ा होगा, तो हेमिस मोनेस्ट्री है। ठीक है, लद्दाख में, लद्दाख में मोनेस्ट्री के लिए वो फेमस है, सॉरी हेमिस जो है लद्दाख में मोनेस्ट्री के लिए फेमस है। नेक्स्ट आपका है Egypt, six, Egypt is a famous for growing. Egypt क्या ग्रो करने के लिए फेमस है? वीट, मेज एंड कॉटन। तो कॉटन, ठीक है, इजिप्ट का कॉटन जो है पुराने समय से ही फेमस है। तो इजिप्ट किस लिए फेमस है? कॉटन ग्रो करने के लिए। चलिए बच्चों देखते हैं question number three. Question number three हमारा है मैच द फॉलोइंग, मैच कराना है किससे किसका। चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, दोनों साइड को पढ़ लेंगे। Oasis, Bedouins, oil, Gangri and Lamayuru. Other side पे हमारा है Libya monastery, glacier, depression with water and यहाँ पर है कोल्ड डेजर्ट एंड सहारा। ठीक है, सबसे पहले ओएसिस को हम देखेंगे। ओएसिस का मैच किससे है? ओएसिस को मैच कराएंगे हम डिप्रेशन विथ वाटर। क्यों? क्योंकि ओएसिस किसे कहते हैं? जो डेजर्ट होते हैं वहाँ पर विंड जो है अपने साथ कुछ सैंड जो है वो उड़ा ले जाती है। ठीक है, धीरे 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 उड़ाती है, उसमें एक अच्छा खासा टाइम लगता है, जिससे क्या होता है वहाँ पर एक गड्ढा हो जाता है। अब जो गड्ढा हो जाता है वहाँ पर क्या होता है, अंडरग्राउंड जो वाटर होता है वो उसका लेवल जो है वो सरफेस तक आ जाता है, जिसकी वजह से वो जगह और जगहों की अपेक्षा थोड़ा उपजाऊ हो जाती है और वहाँ पर पेड़ पौधे लगाए जाते हैं, जैसे आपके पाम वगैरह हैं, पाम ट्रीज वगैरह हैं, वो लगाए जाते हैं। ठीक है, डेट पाम्स वगैरह लगाए जाते हैं। तो ओएसिस की अगर हम बात करें वो छोटे बड़े दोनों तरह के हो सकते हैं, जैसे कि टेफ्लालेट, मोरक्को का टेफ्लालेट है वो ओएसिस काफ़ी बड़ा है। तो ओएसिस क्या है? ओएसिस वो है जो सैंड अपने साथ, विंड जो है अपने साथ सैंड उड़ा ले जाती है, उस जगह पे कुछ गड्ढा हो जाता है और वहाँ पर अंडरग्राउंड वाटर जो है वो सरफेस तक आ जाता है। ठीक है, और वो जगह थोड़ी उपजाऊ मानी जाती है, उसे क्या कहते हैं? ओएसिस कहते हैं। ठीक है, तो डिप्रेशन विथ वाटर। आगे क्या है? बेडुइंस। क्या है ये? ये सहारा की कम्युनिटीज़ हैं। ठीक है, तुआरेज एंड बेडुइंस ये क्या है? ये सहारा की कम्युनिटीज़ हैं। ऑयल, ऑयल का मैच किससे है? ऑयल को मैच कराएंगे हम लीबिया से। जैसे लीबिया है आपका, अल्जीरिया है, ये जगह क्या है, इन जगहों से ऑयल मिलता है, ठीक है। तो जैसे कि अगर हम देखें डेजर्ट है, कह देंगे कि डेजर्ट है इसलिए वहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं है, लेकिन जो ये ऑयल वाले एरियाज़ हैं ये क्या हैं, ये प्रोग्रेस किए हुए हैं, जैसे आपका लीबिया, अल्जीरिया वगैरह हो गया। अब आते हैं गैंगरी। गैंगरी क्या है? लद्दाख में देखें तो बहुत सारे ग्लेशियर्स हैं, जिनमें से गैंगरी जो है वो भी एक क्या है, ग्लेशियर है। तो इसका मैच किससे होगा? ग्लेशियर, यानी कि ऑप्शन सी से। नेक्स्ट हम आते हैं लामा युरु। लामा युरु लद्दाख में बहुत सारे हमने देखे, बहुत सारे मठ हैं, ठीक है। तो लामा युरु की अगर हम बात करें तो वो क्या है, वो मॉनेस्ट्री है। लद्दाख में मॉनेस्ट्री, बहुत सारे मठ हैं जिनमें से आपका एक लामा युरु भी है। तो यानी कि फिफ्थ का मैच किससे है, मॉनेस्ट्री। अब आपका बचा कोल्ड डेजर्ट, बट उसके लिए वहाँ पर कुछ है नहीं। तो इस तरह से आपका मैच द फॉलोइंग जो है वो कंप्लीट हो गया। आई होप कि आपको ये समझ में भी आ गया होगा। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा है गिव रीजंस। इसमें फर्स्ट है there is scanty vegetation in desert, ठीक है। डेजर्ट में क्या है, स्कैंटी वेजिटेशन है, ठीक। अब आपको क्या करना है, रीजन देना है कि डेजर्ट में स्कैंटी वेजिटेशन क्यों है। तो सबसे पहली चीज़ हमने बार-बार उसको पढ़ा कि डेजर्ट क्या है, वहाँ पर काफ़ी ड्राई है, बारिश अच्छी होती नहीं है, तो फॉर क्या है वो एरिया, वहाँ पर एरिडिटी जो है वो बहुत ज़्यादा हाई है, जिसकी वजह से वेजिटेशन जो है वो बहुत ही कम होता है और दूर-दूर होता है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर हमने देखा ही कि रेनफॉल जो है वो का-, वो हाई एरिडिटी है, जिसकी वजह से वेजिटेशन जो है वो स्पार्स है, ठीक है, बहुत कम है, वेरी लो रेनफॉल होती है डेजर्ट में। इसके अलावा जो सॉइल के हैं, सॉइल वहाँ पर क्या है, बहुत रेयरली मिलती, बहुत कम मिलती है, ठीक है। अब अगर हम अपने यहाँ कोई पौधा जो है वो सैंड में लगाएं और कोई पौधा जो है वो सॉइल में लगाएं, तो जो सॉइल वाला पौधा होगा वो अच्छा होगा, ठीक है। तो वहाँ पर सॉइल जो है वो भी, अ, नहीं मिलती है प्लांट के अनुकूल, ठीक। फिर उसके बाद क्लाइमेट कंडीशन कहें वो भी बहुत, अ, सही नहीं है। हम देखें अगर सहारा की तरफ देखें, या सहारा क्या कोई भी हॉट डेजर्ट अगर लेते हैं, बहुत ज़्यादा हॉट है तो वो भी नहीं सही है, क्योंकि वहाँ बारिश जो रेनफॉल है वो भी नहीं हो रही, मॉइस्चर है ही नहीं, ठीक है, बहुत ज़्यादा ड्राई है, तो उस वजह से नहीं। लद्दाख की तरफ देख लें, जहाँ पर हम देख रहे हैं ठंडियों में माइनस फोर्टी तक टेम्परेचर चला जा रहा है, तो वहाँ पर वेजिटेशन जो है वो कैसे होगा, नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये सारे जो रीज़न है जिसकी वजह से वहाँ पर क्या है, वेजिटेशन डेजर्ट में क्या है, स्कैंटी है, बहुत ही कम है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं इसी में क्वेश्चन नंबर फोर का सेकंड। सेकंड हमारा है people of the Sahara desert wear heavy clothes, ठीक है। तो सहारा डेजर्ट में हमने पहले भी डिस्कस किया कि लोग किस तरह के क्लोथ पहनते हैं, हैवी, ठीक है। यहाँ पर भी क्या है, हैवी क्लोथ पहनते हैं। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, रीजन देना है क्यों पहनते हैं वो हैवी क्लोथ, इसीलिए पहनते हैं जो वहाँ के स्टॉर्म्स होते हैं, हॉट विंड्स होते हैं, ठीक है, डस्ट है, उनसे बचने के लिए लोग वहाँ पर हैवी रॉब्स जो है वो पहनते हैं, हैवी कपड़े वहाँ पर पहने जाते हैं। चलिए बच्चों देखते हैं question number five. Question number five हमारा मैप स्किल्स। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है on the outline map of Africa mark the Sahara desert and any and any four countries around it. आपको क्या करना है कि एक आउटलाइन मैप आपको लेना है, ठीक है, एक आउटलाइन मैप लेना है आपको किसका, अफ्रीका का। उसमें क्या करना है, mark the Sahara desert and any four countries around it. ठीक है, सबसे पहले सहारा डेजर्ट जो है वो आपका हॉट डेजर्ट है, जो कि पड़ता है आपका अफ्रीका में, अफ्रीका के भी नॉर्थ पार्ट में पड़ता है। ठीक है, तो ये ऊपर की तरफ शो हो जाएगा क्योंकि, क्योंकि नॉर्थ पार्ट में अराउंड 11 कंट्रीज ये घिरा हुआ है। ठीक है, उनमें से कोई भी 4 कंट्रीज आपको यहाँ पर शो करनी है। तो सबसे पहले हम लोग जब शो करेंगे, पहले सहारा डेजर्ट जो है वो ड्रॉ करेंगे, जिसके लिए सबसे पहले थ्री एम ले लेते हैं। ठीक है, थ्री एम मतलब माली हो गया आपका, मैरिटेनिया, मैरिटेनिया के बाद हम लोग ले लेते हैं मोरक्को। ठीक है, तो ये हो गया माली, मैरिटेनिया एंड यहाँ पर आपका आ गया मोरक्को, ये आपका वेस्टर्न सहारा है। ठीक है, तो Mauritania, Mali, western Sahara, Morocco, फिर हम लोग sorry Mali, Mauritania, western Sahara, Morocco, फिर ये हम लोग आते हैं कहाँ, अल्जीरिया, ट्यूनीसिया, ट्यूनिशिया, फिर यह है आपका लीबिया, लीबिया के बाद आ-, आपका आता है इजिप्ट। ठीक है, इजिप्ट के बाद सूडान, के बाद चैड, के बाद नाइजर। ठीक है, सॉरी यहाँ से ये यहाँ से आएगा। ठीक है, ये पोर्शन ही है, तो ये आपका आ गया नाइजर। अब इसमें से कोई भी 4 आपको शो करना है, तो 4 के लिए हम लोग क्या करेंगे, कोई भी 4 आपको ले लेना है। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ अल्जीरिया। ठीक है, अल्जीरिया हो गया। सेकंड आपका हो गया लीबिया। ठीक है, लीबिया। थर्ड हो गया इजिप्ट। ठीक, इजिप्ट। एंड फोर्थ हो गया आपका नाइजर। ठीक, ये 4 हो गए। बाकी आप कोई भी 11 में से कोई भी 4 जो है वो आप शो कर सकते हैं। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5 का सेकंड क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारा है on the outline map of India mark the Karakoram range, Zanskar range, Ladakh and Zojila pass. यहाँ पर क्या करना है आपको, एक आउटलाइन मैप लेना है इंडिया का, जैसे कि ये सामने है, और ये जो आपको दिया हुआ है ये आपको शो करना है। ठीक है, कहाँ आएंगे ये सब, ये सब आपके आएंगे जम्मू एंड कश्मीर में। तो चलते हैं जम्मू एंड कश्मीर वाले स्टेट में। ठीक है, वहाँ पर सबसे पहले लद्दाख, जो कि हमने इस पूरे चैप्टर में पढ़ा आपका कोल्ड डेजर्ट के रूप में। ठीक, यहाँ पर ये आपका आता है लद्दाख। अच्छा एक चीज़ और, मैं क्या करूँगी, मैं बस कलरफुल पेन जो है अलग-अलग कलर की यूज़ करूँगी, आप लोग उसको बाकायदा लिख लीजिएगा। ये आ जाता है आपका क्या, लद्दाख। ठीक है, अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर सेकंड कलर चूज करेंगे और यहाँ से लद्दाख से जब हम चलते हैं किधर, नॉर्थ की तरफ। ये आपका नॉर्थ है, वेस्ट, अ, साउथ है, ईस्ट है, वेस्ट है। ठीक है, तो लद्दाख से जब हम नॉर्थ की तरफ चल रहे हैं, मतलब उसके ऊपर की तरफ हम चल रहे हैं, तो फिर यहाँ पर क्या है आपका आता है कराकोरम रेंज। ठीक है, तो आपका ये कराकोरम रेंज ये शो हो जाता, हो जाता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है आपका जास्कर रेंज। तो जास्कर रेंज यहीं से हम लोग लेंगे, ये आती है क्या आपकी जास्कर रेंज। अब क्या बचा आपका जोजिला दर्रा, जोजिला पास। ठीक है, तो जोजिला पास वो आपका यहीं पे आएगा, जोजिला पास जो कि श्रीनगर और लेह दोनों की रोड्स को जोड़ने का काम करता है। ठीक है, तो ये हो गया क्या जोजिला पास।
ठीक है, जोजिला पास पर्पल कलर। तो आपको क्या करना है, इसको इसी तरह से शो करना है और शो करके आपको बाकायदा नाम लिखना है कि कहाँ पर क्या चीज़ है, ठीक। तो इस तरह से आप ये शो कर लीजिएगा और इसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा क्योंकि आपके चैप्टर में है तो चीज़ जो है आ सकती है। तो बच्चों इस तरह हमारा ये चैप्टर होता है कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट सॉल्यूशंस के साथ एट LearnoHub। LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।